हालो गोडीवनी आपडीवन आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूं नंबर सिस्टम के बारे में नंबर सिस्टम की बात करें तो नंबर सिस्टम चार तरह के होते हैं there are four types of number system फर्स्ट वन बाइन नंबर सेकंड वन डैसिबल नंबर थर्ड वन अक्तल नंबर पूर्थ वन हेक्जाडेसिमल नंबर अगर मैं इनकी बात करूँ तो इसको शोट फॉर्म में बिन के नाम से जाना आता है इसको शोट फॉर्म में इसको बिन के नाम से इसको डैक के नाम से इसको आक्ट के नाम से इसको हैक्स के नाम से अब बात करते हैं इनके बेस के बारे में अगर मैं की बेस की बात करूं तो बाइनरी का बेस टू होता है क्योंकि इसमें दो ही नंबर आते हैं है musical Mm 내 back का मतलब 10 होता है इसमें 10ップे पिबर आते हैं अग का मतलब 8 होता है, इसमें 8 नंभर आते हैं और ग्वेसा नंभर कोन-कोन से बात बलब करते हैं, बाद करते है यु मे बात कुछ का बलत है, what है नंभर को जो से न लेकर 9 तक कुछ पी था है,duct cielo 1-0 , Бахिए, trigає ke आक्टल नंबर की बाई तरू जीरो से लेकर seven तक जितने भी नबविज़ वो सारे circular जाःए लीजे जीरो से लेकर nine तक सारे decimal के सारे नमबर आते हैं, इसके इलावा, हेक्षडेसिमल में छे नमबर और आते हैं, A से लेकर F तक, A से लेकर F तक, अगर बात करें, A, B, C, B, E, F, अब A जो रिपर्जन करता है, वो 10 को रिपर्जन करता है, B, 11 को, C, 12 को, D, 13 को, E, 14 को, F, 15 को, मैं इसको सेंटर करता हूँ, सेंटर में करने के लिए मैंने इस पे क्लिक किये, सारे के सारे सेंटर हो गए, आप देख सकते हैं कि यह नमबर सिस्टम है, जो मैंने आपको संधाया है, कि चार तरह के नमबर सिस्टम है, Binary, Decimal, Octal, Hexadecimal और इसको शॉट फूर में, Bin, Deq, Octal, Hex वोलते हैं, इसका बेस 2, 10, 8, 16 होता है, नमबर सिस्टम, Binary में, 0 & 1 की फॉर्म में, जो नमबर होता है, वो Binary होता है, Decimal में 0 से लेका 9 तक सारे Decimal में होते है, Octal में 0 से लेका 7 तक, और Hexadecimal में 0 से लेका 9 तक, और इससे लेका रह तक, यह रिप्रेसंट करता है, 10 को, B11 को, C12 को, D13 को, E14 को, और F15 को, थांक्स पर वाचिं मैं वीडियो, प्लीस सब्स्क्राइब मैं वीडियो, प्लीस सब्सक्राइब मैं वीडियो,